नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग तिवारी अपनी नई वीडियो के साथ आपके सामने फिर से पेश हूँ। आपका अपने channel Anurag Tiwari great India में स्वागत है दोस्तों। आज की वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में जिन लोगों ने 20 जुलाई 2020 से 30 अक्टूबर 2020 तक प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत लखनऊ जिले के विभिन्न योजनाओं में, जिसमें बसंत कुंज योजना में रजिस्ट्रेशन करवाया था या शारदा नगर विस्तार योजना में रजिस्ट्रेशन करवाया था, उनका अब लॉटरी प्रक्रिया शुरू होने वाली है। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको एक जानकारी के बत, जानकारी देना चाह रहा हूं कि इस इसके पहले सूडा का वेरिफिकेशन हुआ था, जिसमें जो लोग सही पाए गए थे उन्हीं को लॉटरी प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा। सूडा की वेरिफिकेशन से पहले 6,985 लोगों ने आवेदन किया था इन योजनाओं में, जिसमें से 6,923 लोगों के आवेदन सही पाए गए हैं, बाकी बासठ लोगों के आवेदन निरस्त किए गए हैं। इसमें जो है बसंत कुंज योजना में 2,256 मकानों का आवंटन, टोटल 2,256 मकान थे और इतने ही शारदा नगर विस्तार योजना में 2,256 मकानों के लिए रजिस्ट्रेशन हुआ था। दोस्तों, बसंत कुंज योजना में मकानों के आवंटन के लिए 2,256 मकानों के आवंटन के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू की हुई थी और इसी तरह शारदा नगर विस्तार योजना के 2,256 मकानों के रजिस्ट्रेशन की प्र, की प्रक्रिया शुरू हुई थी प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत। तो दोस्तों, एक जानकारी के लिए मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि जो 6,923 आवेदक सही पाए गए हैं उन्हीं को ही लॉटरी प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा और जिन्होंने बसंत कुंज योजना में अपना रजिस्ट्रेशन करवाया था प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत, उनका उनको लॉटरी प्रक्रिया में शामिल होगा शामिल होना होगा इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान के जुपिटर हॉल में 9 से 11 फरवरी को सुबह 11 बजे से 5 बजे तक। और दूसरा, जिन लोगों ने शारदा नगर विस्तार योजना में अप्लाई किया हुआ था, रजिस्ट्रेशन करवाया था और उनका नाम सूडा की वेरिफिकेशन में उनका नाम आ गया है, तो उन्हें भी लॉटरी प्रक्रिया में शामिल होना होगा 11 तारीख से 12 तारीख तक इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान के जुपिटर हॉल में और सुबह 11 बजे से 5 बजे तक। तो जिन लोगों के आवेदन सही पाए गए हैं उन्हें लॉटरी प्रक्रिया में शामिल होना होगा और लॉटरी प्रक्रिया में चयन के बाद उन्हें मकान का आवंटन हो जाएगा और और मकान भी उन्हें छः महीने में मिल जाएगा। तो दोस्त, अगर आपको लॉटरी प्रक्रिया में आपका नाम आ जाता है तो आपके मकान, पक्के मकान का सपना पूरा हो जाएगा लखनऊ जैसे ज़िले में, जो कि उत्तर प्रदेश की राजधानी है। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखिएगा। घंटी में जो ऑल का ऑप्शन है उसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर नई वीडियो आपको तुरंत मिल सके और शेयर और लाइक कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। मैं अनुराग तिवारी अपनी नई वीडियो के साथ आपसे फिर मिलूंगा। वंदे मातरम।